तो यह होती है यार हमारी तुमारी कॉलोनी तो यार अच्छी है लेकिन फिर भी यार यह देखो कॉलोनी यार बल्कुल आर्ट जमता है इससे विल्कुल दिख रहा है आर्ट और यह कॉलोनी यह देखो क्या सांदार कॉलोनी है यह देखो कितने अच्छे खासे चमचमात और इस तरफ भी आर्ट है, मैं दिखाता हूँ, क्या आर्ट है, आज हम आए हैं लोधी रोड आर्ट गैलरी, तो आपको दिखाएंगे, और इसके नियर आवाउट आपको लोधी गार्डन भी है, और लोधी गार्डन के लिए इधर से है रूट, इस तरफ से जाके, एक कट पे, आगे कट पे जाके लोधी गार्डन के लिए है, और इस तरफ आप आएंगे, तो आपको लोधी आर्ट दिखेंगे, जैसा कि मैं आपको दिखाऊंगा अभी, ये है गाइस देखिए, लोधी कोलोनी में ये आर्ट कल्चर है, जो कि तहवार की तरह हर साल मनाया जाता है, औ और यहां कुछ बच्चे खेल रहे हैं, और आगे मैं आपको दिखाता हूं कौन-कौन से आर्ट इह है आर्ट गैलरी, कुछ यह कितना सांदार आर्ट बनाया गया है यह हर साल तहवार की तरह मनाया जाता है कुछ यह दो कितने अच्छे पक्षे बना रखें उन्होंने कितना अच्छा इमेजिनेशन है इनका क्या आश्म है और यह दोनों तरब बना रखें देखो यह देखो और भी आगे हैं मैं आपको दिखाने वाला हूं इतना शांदार बना रखा है कि यह दो कितना शांदार है और सब्सक्राइब जबरतस्त आर्टिस्ट जिसका भी आइडिया है बहुत ही नायाब है घौती उम्दा है बहुत ही कमाल है अधिया गुंप द्वार क्या वालत है पिए इतनी सांदार चील है यह अंधा है अभी और भी बहुत सारे आर्टम में आपको दिखाने वाज़ा है ओ वाव कि यह कुछ साइंस से रिलेटिटिट बना रखा है अगर आप समझ पा रहे हैं तो यह साइंस से रिलेटिटिट बना रखा है कुछ देखिए यहां पर कुछ लिखे हुए हैं और इस तरह भी देखिए कुछ सान्दार सा विलकुल जबर्जस्ट सा आर्ट है वाव अभी मैं आपको और भी दिखाने वाला हूँ कुछ यह है आर्ट यहका वाव व्डाउ वीटीट श्टार जबर जस्ट ओसम सीछ इस तरफ आप जाएंगे तो मार्केटी मार्केट है और इसी रो में सारे आपको ये आर्ट देखने को मिलेंगे हर एक गलियों में हर एक नुकड़ पे वाओ क्या आट है डिली भिला आपको पूरा देखाते हैं कैसे लिखा है यह अधर से आप देखते हैं डिला और लिखा हुआ है है डिली एड विला और इस तरह भी है कुछ सांदार सी चीज़ें यह देखिए यह देखिए कितना ऑसम है कितना गजब है माइंड ब्लॉइंग सुपाब क्या बात है क्या बात है यह सांदार आर्ट यहां मन करता है कि फोटो लिया जाए और इंस्टाग्राम पर डाड़ी जाए यहां यहां बात है कि बात बात की आता है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कोई आठ देखने है के लिए हां जो को जो कि परेक्बोंधान भिल्कुल आड़ जम रहा है इस फिर को दिखरा आप और आपने अच्छे खास से चंचमाते हुए गलिया है इतने चमचमाते हुए रोड से हर नुकड पर चो रहा है और इस तरह भी आर्ट है मैं दिखाता हूं इतना शानदार है अभी मैं आपको एक इंटरस्टिंग चीज दिखाने वाला हूं फिलाल अभी आप यह देखी कितना सांधार मना रखा है और अभी मैं आपको एक इंटरस्टिंग चीज दिखाने वाला हूं अब बने रही है मेरे साथ सो गाइस यह है वो इंटरस्टिंग जो मैं आपको दिखाना चाहरा था कि ये अल्फावेट्स बनाए हैं और उपर से सूरज की रिफ्लेक्शन पड़ती हैं जिससे अल्फावेट्स हमें दिखते हैं मैं आपको पास ले जाकर दिखाता हूं आप छिर्फित आपको जिखाता हूँ क्वेट्स आपको अ मैं गाड़ कि सम्ची जान करें अब जिए अस तरफ है जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह मैं लेक एज को दिखाता हूं और ये भी अफ्री गारी गुपती होई है आप आशे क्या सांदार आर्ट है यार मैं तो फिदा होगी आप आईए वाव जल परीटाइब का बना रखा है शांदार एक शॉट ये भी है वाव वत आएड़ वाव वाव वत आएड़ तो गाईज बहुत ही गर्मी है बहुत ही ताइड फील अभी और है किस तरह है लोदी कॉलोनी आट ग्यालरी घंभाई आपको किस तरह है यहाँ पर आर्टिस्ट पूरे वर्ड से आते हैं और यहाँ पर अपनी आर्ट दिखाते हैं सो कुछ लमूने मेंने आपको दिखाए I hope आपको पसंद आये होंगे आपको पसंद आये तो like करिए, share करिए और comment करिए और अपने friend को बताना ना भोलिए और share तो आपको जरूर करना है ठीक है बाकी आप enjoy करें कियुके दीक है आप प्रभाइब में आप 13 टाप centered आवच्सने लिफञें निव्जा ुबरेंग कर दो कर दो